परस्ताथे मारपिट केस मां लाल घुम थाया छे मंत्री जी हाँ राजस्तान सरकाना मंत्री राज्य वर्धन सी राठोडे लगावी फटकार राज्य वर्धन सी राठोडे पोलीस कर्मियोंने फटकार लगावी छे जैपूर नाइक पोलीस टेशन पहुंची ने अधीकादियों ने खखड़ावा माव्या तमें पोलीस मावी ने शिष्टाचार शिख्या छो के नहीं अस्तवाल उठावियो तमने वर्दीनों रौफ आवी गयो छे केशू तमारा मनमा लोकुनी स्तेवा छे के मात्रत दादा गिरीज करवानी छे मंत्रीना आश्यब्दो आउफीस तरने महत्पनु छे के भार्तिये सिनामा कमांडो तरीके सेवा आपता अर्विंद पोताना संबंधी ना केस ने लगती विगतो जानवा माठी तेया पहुंचे आधा ने तेमनी साथिया गैरवरतन करवा आवियो हती है उसको छोड़िये, वाली तो बहुत ही छोटी चीज हो रही है, easy contesting में, यह contest करना चाते हैं मैं से, मैं यहां बहुत धेरेस के लगा हूँ, but Sanjay Sharma contest करना चाते हैं, तो जब आप से बात करिजाएं, तो आप बात करें, तो साब्लार में खड़े रहे हैं, तो यहां नहीं खड़े जाना जाता है, आप में दफ्तर जाएगे। Basic manners आपने नहीं सिखें, पुलीस के अदर? यह बर्दी कोई अलग रॉब हो गया है? कोई धैर रहे? कोई पेशेंस? कुछ है? कोई जन्ता की सेवा मन में है? या दाड़ा के लिए है? वाई दियों कुछ सब्सक्राइब नहीं? मैंने आपको फोन करा मैंने का बढ़े ठराम सब्सक्राइब रहे हैं, आइनों, इसको गाली भी या निजेरे कहां? इसको नंगा करके पूरी सेना में सर्विंग सोल्जर को नंगा करके आपने दंडे मारे, मारे या ने मारे? बतागे? बतागे? तो आपने जनाविद ये भारतिय सेना मां कमांडों तरीके सेवा आपता अर्विंद पोता ना समंधी ना केस ते लगती विगतों जानवा मांटे पोलीस स्रेशन पहुंचे आहता, जया पोलीस कर्मियों ये तैमनीस्ता थे गैरवर्तन कर्यों हतु। अर्विंद ये जारे कमांडों तरीके नो परिजय आपयो तो पोलीस कर्मिये गाडों भांडी। आवो आरोप लगापब मां आवियो छे पोलीस स्टेशन ना साइस तही तन्य पोलीस कर्मियों त्यार बाद आर्मी जवानने नीवस्तर करीने मार पन मार्यों हतु। त्यार बाद नीवस्तर स्थिती माच आरोपियो वच्चे बैसाड़या हता जो किया समगर घटना करमंगे जयारे साइनी कल्यान मंतरी राज्यवर्धन सी राठोर ने जान कराई तो त्यों लाल घुम थे गया हता अने पोलीस स्टेशन पहुंची ने पोलीस अधी कार्यों शिष्ट भाशामा पाठ भणाव्युहतूर पुलीस के कुछ कर्मियों निर्वस्तर करके उसको डंडनों से खुब पिटाई करी उसकी और फिर निर्वस्त करके लोगों के बीच में बिठाकर पुछ पुलीस कर्मियों उससे दोहराते हैं कि पुलीस भारतिये सेना की और ये घिनोनी मानसिक्ता दिखाता है उन दो तीन व्यक्तियों की जिनोंने कारवाई करी है मुझे राजिस्तान पुलीस पर विश्वास है कि वो ऐसी घिनोनी मानसिक्ता वाले पुलीस कर्मियों की मानसिक जांच भी करवाएंगे कि इलाज भी करवाएंगे और कारवाई भी करेंगे